हर हर महादेव, जय माता दी। सावन का आगमन होने वाला है। सावन माह भगवान शिव को समर्पित है। चमत्कारी यह माह होता है, जैसे कि हम सभी जानते हैं। ऐसे में जो सोमवार का दिन होता है वह भगवान शिव का व्रत के लिए जाना जाता है, अर्थात सोमवार के हम सभी व्रत करते हैं भगवान शिव को रिझाने और अपने जीवन में सुख समृद्धि का वास करने के लिए। वहीं सोमवार के बाद दूसरा दिन जो मंगलवार का आता है वह माता मंगला अर्थात माँ गौरा को समर्पित होता है। जो भक्तजन माता गौरा के मंगला गौरी व्रत करते हैं उनकी मनोकामना माता गौरा तत्काल पूर्ण करती हैं। धन धान्य सुख समृद्धि पुत्र पौत्र इत्यादि वृद्धि होती है। निरोगी काया माता तत्काल उस व्यक्ति को प्रदान करती हैं। ऐसे में सबसे पहले कैसे किया जाता है यह व्रत, मेरे बहुत सारे वीडियो पिछले साल के आप देखेंगे तो मैं आपको Description बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी, आप ज़रूर उस पर विजिट करके इस व्रत को संपन्न कर सकते हैं। जैसे कि इस वर्ष आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं, सावन माह जो आरंभ हो रहा है वह 14 जुलाई से हो रहा है और 22 अगस्त के दिन समाप्ति होगी सावन माह की। ऐसे में चार सोमवार के व्रत पड़ रहे हैं, वहीं चार मंगला गौरी व्रत भी पड़ेंगे। जैसे कि प्रथम व्रत होगा 19 जुलाई मंगलवार के दिन, द्वितीय मंगला गौरी व्रत होगा 26 जुलाई 2022 के दिन, तृतीय मंगला गौरी व्रत होगा 2 अगस्त 2022, चतुर्थ मंगला गौरी व्रत होगा 9 अगस्त 2022 के दिन। इस तरह से आप सावन महीने में मंगला गौरी व्रत कर सकते हैं। इसकी पूजा विधि भी आप सभी को बताते हुए चलो। सबसे पहले आप सभी को माता गौरी भगवान शिव की प्रतिमा स्थापित कर लेनी होगी। विधि विधान बहुत सरल है। सबसे पहले इस व्रत में मीठा खाया जाता है शाम के समय पर। कई महिलाएं अलग अलग क्षेत्र में जिस तरह से व्रत किया जाता है, मैं हमेशा ही कहती हूँ कि अलग अलग किया जाता है। कहीं पर जो है इसे सोलह सामग्री हर एक मंगलवार को माता गौरी को समर्पित की जाती है। वहीं दूसरी तरफ कई जगह जैसे मेरे क्षेत्र में प्रचलित है, मेरे क्षेत्र में जो है सामान्य तौर पर मीठा खाकर अर्थात शाम के समय पर मीठा भोजन किया जाता है। पूरे दिन में फलाहार भी किया जा सकता है। सामान्य जैसे हम अन्य व्रतों की सरल तरीके से विधि विधान से पूजा करते हैं, ठीक उसी तरह से माता गौरी की पूजन करते हैं। बस इसमें यह है कि चौमुखा दीपक प्रज्वलित किया जाता है हर मंगलवार को। इस तरह से जो है सामान्य तरीके से यह व्रत किया जाता है। पूरे दिन माँ मंगला गौरी अर्थात माता गौरा के नाम का स्मरण किया जाता है, उनके मंत्रों का जाप किया जाता है। जब मंगलवार का हम उद्यापन कर रहे होते हैं, कई लोग जो है सिर्फ सावन में ही करते हैं और उद्यापन कर देते हैं। कई लोग जो है इसे लंबे समय तक पूरे साल भर करते हैं, कई लोग पाँच साल तक करते हैं। अलग अलग आप सभी के कमेंट्स मिलते हैं। इस तरह से भी इसे व्रत को संपन्न किया जाता है। इसके साथ ही सोलह सामग्री, जब सोलह कहने का अर्थ है सोलह सामग्री, जैसे कि सोलह चीज़ें लेकर उद्यापन के दिन आप इन दिनों नहीं कर पाएँ तो उद्यापन के दिन किसी महिला को बुलाकर सोलह महिलाओं को उन्हें भोजन करवाया जाता है, या एक ही महिला को भी बुलाकर आप सोलह चीज़ें दान कर कर अपने व्रत को संपन्न कर सकते हैं। इस तरह से मंगला गौरी व्रत की यह विधि है। वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो हर हर महादेव जरूर लिखे। जय माता दी, राधे राधे।